तीन Trah Ki Laces Se Bnaye Bhot Hi Pyara Sa Latkan Aur Easy latkan. सबसे पहले आपके पास इतना सा पीस होना चाहिए latkan बनाने के लिए। इस तरह की कोई भी आप चौड़ी लेस ले सकते हो। उसके बाद मैंने ली है सिक्के वाली लेस। आप कोई भी हैंगिंग मोती वाली लेस ले सकते हो। अगर आपके पास इस तरह की लेस है तो ये भी ले सकते हो। एक डोरी ले लेनी है। जो चौड़ी लेस है उसको डबल फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस कर लेंगे। प्रेस करते हुए सेंटर में एक निशान बन जाएगा तो निशान को ड्रॉ कर लेंगे। कुछ इस तरह से हमें ये वाली लेस इसके बीच में ही अटैच कर लेनी है। जो सिक्के हैं बीच में रखेंगे और लेस बाहर की साइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिक्के देखिए अंदर की तरफ रखूँगी मैं यहाँ पे, और सिलाई किनारी किनारी के ऊपर लेकर आनी है। तो मैं जो डबल फुट से ही इस लेस को लगा रही हूँ, आप चाहो तो सिंगल फुट से आराम से लगा सकते हो। इससे थोड़ी सी मुश्किल लगती है, तो मैंने सोचा था कि इसका थोड़ा सा ही काम है, इसलिए मैंने मशीन में सिंगल फुट का यूज़ नहीं किया था, ठीक है। तो आप सिंगल फुट का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास सिंगल फुट नहीं है तो डबल फुट से आप धीरे धीरे करके आराम से इस लेस को लगा सकते हो। तो अभी नीचे वाली साइड में आ जाएंगे। एक साइड हमारी लग चुकी है। जैसे कि कॉर्नर होता है, कॉर्नर की दो साइड देख लेनी है आपको, दो साइड में ही लेस को अटैच करना है। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा को कट कर देंगे। अभी इसको डबल फोल्ड करेंगे, सिक्कों को अंदर की तरफ रख लेंगे। ध्यान से इस वाली सिलाई को लगाना है। जो ये वाले सिक्के हैं वो लोहे के हैं, इसकी वजह से आपकी सुई भी टूट सकती है। तो आप आराम से पहले उनको एक साइड में कर लें, या फिर जो भी मोती वगैरह है उनको एक साइड में कर लें, जो भी आप लेस लगा रहे हो। ये वाली सिलाई जो अभी अभी हमने लेस की लगाई है वो आपको ऊपर की तरफ दिखने लगेगी। बस आपको उसी सिलाई के ऊपर अभी फोल्ड करते हुए दोबारा सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे हम जो सिलाई है वो दो साइड नहीं तीन साइड लगाएंगे। अभी इस तरफ आ जाएंगे। अभी जो इसका चौड़ाई है उसको हम अच्छे से सेट कर लेंगे। जितनी इस तरफ है उतनी ही इस तरफ लगा लेंगे। इसके जो कॉर्नर है, ये वाला जो कॉर्नर है उसमें हम डोरी फिट करेंगे। डोरी फिट करके सिलाई को बाहर निकाल देंगे। एक्स्ट्रा जितना भी फैब्रिक होगा उसको कट कर देना है। कट करने के बाद इसको सीधा कर लेंगे, आराम से सीधा करेंगे इसको, ठीक है। तो ये काफ़ी छोटा सा हो जाता है। इसको आराम से सीधा करने के बाद जो इसके कॉर्नर है वो भी निकाल लेने हैं। कैंची की नोक से आप निकाल सकते हो। लेस को बिल्कुल भी मत खींचना। कुछ इस तरीके से कॉर्नर निकल जाएंगे। ये वेलवेट की लेस थी तो इतनी ज़्यादा हार्ड है। तो इसको एक साइड में इस तरीके से फोल्ड करते हुए थोड़ा थोड़ा सा बीच में फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। उतना ही फोल्ड कर लेना है।
जैसे कि अभी आप देख लीजिए कि पूरा जो स्क्वेयर पीस है वो आपका बन चुका है, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा हो जाए तो चल जाएगा, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। पूरा जो चौरस पीस है उसको बना लेंगे। इसके बीच में चाहे तो आप कॉटन को फिल कर सकते हो, चाहो तो आप सिंपल इस तरीके से ही अटैच कर सकते हो। मैंने इस तरीके से ही अटैच कर दिया था, तो लेस थोड़ी सी हार्ड होने की वजह से मैंने इसमें कॉटन फिल नहीं की। इसको और थोड़ा सा फ्लफ़ी बनाने के लिए आप कॉटन यूज़ कर सकते हो अगर आपकी लेस इतनी ज़्यादा हार्ड नहीं है तो। उम्मीद है कि आपको आज का ये वाला latkan बहुत ही ज़्यादा इजी लगा होगा। अगर आपके पास इस लेस का जो डिज़ाइन है वो अच्छा होगा और हैंगिंग वाली लेस अच्छी होगी तो आपका latkan है वो देखने में रेडीमेड लगेगा। तो इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Bye bye.